ओम शांति। बदनसीब से खुशनसीब बनाने वाला गरीब निवाज बेहद का बाप हम बच्चों को बाप रूप में मीठी मीठी शिक्षाएं देते हैं। हम बच्चों को सच्चा ज्ञान देकर हमारे अंदर के भूतों को निकालकर हमें प्रेम स्वरूप बनाते और हमारा हाथ पकड़कर वापस घर भी ले जाते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 15 अक्टूबर 2022 के महावाक्यों को। बच्चों की किस कमी की रिपोर्ट बाप के पास आती है? बच्चे प्रेम स्वरूप नहीं बनते, मुख से दुख देने वाले बोल बोलते रहते हैं। हमें अब किन बातों की स्मृति आई है? बाप सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, हमें दुख धाम से निकलना है, हम चौरासी का चक्र कैसे लगाते हैं, बाबा हमको साथ ले जाने के लिए आए हैं। संगम युग पर शिव बाबा आकर कौन से कर्तव्य करते? हमें स्मृति दिलाते, खुशनसीब बनाते, सुख का वर्षा देते, सर्व की सद्गति करते, कृष्णपुरी का मालिक बनाते, पतित से पावन बनाते, हाथ पकड़कर साथ ले जाते, दैवी बगीचे का कलम लगाते, ब्राह्मण कुलभूषणों से बात करते। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। भोला, माली, खिवैया, रचयिता, लिबरेटर, प्रेम का सागर, बागवान, ज्ञान सागर, सबसे बड़ा, सर्वशक्तिमान, गरीब निवाज। शिव बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? पवित्र बनते, खाद निकलती, विकर्म विनाश होते, पास विद ऑनर बनते, दैवी सृष्टि स्थापन होती, देवताई प्रालब्ध बनती, पापों का बोझा नष्ट होता, कृष्णपुरी के मालिक बनते, लाइट माइट का वर्षा मिलता, जन्म जन्मांतर का ग्रहण छूट जाता। किसको क्या कहा जाता है? सारी स्मृति आने को स्मृतिर्लब्धा, एक योगेश्वर की याद में रहने को योग, नेचुरल परमात्मा की याद में रहने को पूर्ण योग, परमात्मा की याद में रहने वालों को योगी अथवा योगिन, निराकार परमात्मा को श्वासोश्वास याद करने को अजपा जाप। Aaj ki Murli के अनुसार कहावतें और मिसाल इस प्रकार हैं। कहावतें: तुम मात पिता हम बालक तेरे, दे दान तो छूटे ग्रहण, सवेरे सोना सवेरे उठना, चढ़ती कला तेरे भाने सर्व का भला, हाथों से काम करते रहो दिल माशूक की तरफ लगा रहे। मिसाल सर्प हरीशचंद्र।
संगम युग में क्या क्या होता है? चढ़ती कला, अंतिम जन्म, खुशी मिलती, धीरज मिलता, हम प्रेम स्वरूप बनते, बुद्धि में ज्ञान मिलता, हम शिव बाबा को अपना बनाते, ब्रह्मा शिव बाबा को अपना बनाते। तूफान आने का मुख्य कारण क्या है? पूरा योग नहीं है। सच्चा ज्ञान किसे कहेंगे? अपने को आत्मा समझ परमात्मा की याद में रहना। ओम शांति का यथार्थ अर्थ क्या है? मैं आत्मा सालिग्राम उस ज्योति स्वरूप परमात्मा की संतान हूँ। हमें किन बातों की धारणा करनी है? किसी को भी दुख नहीं देना है, देवताओं जैसा प्रेम स्वरूप बनना है। एक दो को हमें किन बातों की धारणा करनी है? किसी को भी दुख नहीं देना है, देवताओं जैसा प्रेम स्वरूप बनना है, एक दो को बाप की याद दिलानी है, अंदर जो भूत हैं उन्हें निकाल देना है, इस पुराने शरीर का भान छोड़ देना है और संग तोड़ एक बाप संग जोड़ना है, क्रोध नहीं करना है, बहुत मीठा बनना है, विकर्मों का दान देकर फिर कभी वापस नहीं लेना है, धंधा आदि करते भी स्वदर्शन चक्रधारी बनकर रहना है, कितनी भी परीक्षाएं आ जाएं फिर भी स्मृति में ज़रूर रहना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज मीठी मम्मा ने हम बच्चों को ओम शांति का नया अर्थ बताया। मैं आत्मा सालिग्राम उस ज्योति बिंदु परमात्मा की संतान हूँ। इस अर्थ स्वरूप में सारा दिन टिकेंगे और अपने लक्ष्य को सामने रखेंगे कि हमें देवता बनना है, तो अपने अंदर दैवी गुणों को धारण करने के लिए मुख्य रूप से मिठास के गुण को स्वयं में भरें और बाबा की याद में तल्लीन रहकर अपने उस सर्वश्रेष्ठ लक्ष्य को प्राप्त करें। ओम शांति।